Good afternoon everyone, welcome back to my channel Divine the Bless Vlogs. यहाँ पे मैंने अपना रूम जो लिविंग एरिया उसको रेडी कर लिया है मेरे क्लास के लिए। अभी थ्री फोर्टी, थ्री फोर्टी फाइव हो रहा है अराउंड, बच्चे आने वाले हैं। यहाँ पे मैं हो गई रेडी। सोचा आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देती हूँ अपने क्लास के बारे में। इतने में आशी आ गई, बस कैमरा देखते ही वो आ जाती है, उसे बहुत पसंद है। मैं बोल रही थी कि तुम जाओ भी, बच्चे आने वाले हैं, मैं कुछ बात कर लेती हूँ, बट फिर ये हो नहीं पाया। तो आशी गई अंदर रेस्ट करने के लिए और यहाँ पे मैं रेडी हूँ। बच्चे बस पहुँच ही गए, बाहर वेट कर रहे हैं। यहाँ पे क्लासेस शुरू हो गई मेरी। बारिश हो रही है, सारे बच्चे आए नहीं। दूसरा बैच है, शाम हो गई है। गुड मॉर्निंग, ये नेक्स्ट डे का है, मॉर्निंग का। बस उठ के मैं बाहर आई थी फ्रेशन अप होने के बाद, और मेरे हस्बैंड एल्कन को बाहर वॉक पे ले जाने वाले थे, तो मैं वही उनसे बातें कर रही थी और आप लोगों को ये व्यू दिखा रही थी। फिर मैंने नोटिस किया एक छोटी सी बटरफ्लाई ब्लैक कलर की बहुत ब्यूटीफुल सी थी। तो यहाँ पे बहुत टाइम से स्ट्रगल कर रही है बाहर जाने के लिए, जबकि मैंने यहाँ पे ग्लास ओपन करके रखा है, बट ये जा ही नहीं पा रही थी, इधर देख ही नहीं रही थी। मैं आवाज़ भी कर रही थी, बट यहीं पे वो इतना स्ट्रगल कर रही थी। फिर मैंने सोचा कि मैं इसे बाहर इस साइड से मैं निकाल देती हूँ। कभी-कभी ऐसा होता है ना, जब हम गलत रास्ता चूज़ कर लेते हैं तो हम मंजिल तक नहीं पहुँच पाते। यही बात है, रास्ता सही हो तभी हम अपने मंजिल की ओर पहुँच पाएंगे, वरना वो रास्ता बदल देना चाहिए। यहाँ पे आशी भी चली गई, ये क्लिप तब की है। एल्कन के डैडी भी चले गए और एल्कन को लग रही है गर्मी, मुझे देख रहा है और ज़ोर से ब्रीथ ले रहा है। यहाँ पे हम आए हैं छत पे एल्कन को लेके कपड़े सुखाने के लिए, तो एल्कन भी आ जाता है मेरे साथ। ये ऊपर से नीचे का व्यू है। मैं दोनों बच्चों को एक साथ लेके आना प्रेफर नहीं करती हूँ टेरेस पे, क्योंकि यहाँ पे बाउंड्री नहीं है। एक होता तो मैं एक को हैंडल कर लेती हूँ, वरना इनके डैडी दोनों बच्चों को लेके आते हैं साथ में। मैं हल्का सा ये क्लिप दिखा रही हूँ। पीछे जंगल है, बनाना ट्रीज़ है बहुत सारे। इस साइड के बनाना ट्रीज़ में तो अभी लगे नहीं है बनाना, बट इस साइड के बनाना ट्रीज़ में बनानाज लग रहे हैं। ये बीटल नट्स का ट्री है और पीछे फुल ग्रीनरी है। ये वाले बनाने ट्री में बनानास लगे हैं, मैं दिखाती हूँ आपको।
नीचे है थोड़ा सा थोड़ा सा मुश्किल होता है क्लिप लेने के लिए। ये बनानाज लगे हुए हैं और बनाना फ्लावर जो होता है ना, वो भी लगा हुआ है। बहुत लोग फ्लावर को खाते भी हैं, मैं नहीं बनाती हूँ। ये बनाना फ्लावर है और साथ में एक पपाया ट्री भी दिखा रही हूँ। ये इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि जब मैं इस घर पे आई थी ना, अभी तो साल भर हो गया, तब तो ये नहीं था, बट हमारे आने के बाद ये शुरू हुआ और आज इतना बड़ा हो गया है। और ये इस साइड का व्यू है। और इस साइड मैंने देखा तो कुंदली लगा हुआ था, तो मैं इसे प्लग कर रही थी। कुंदली वन काइंड ऑफ वेजिटेबल है, इसे आप लोग क्या कहते हैं। ये एक क्लाइंबर है जो एक ट्री पे चढ़ के ऊपर आया है, तो वहीं से मैं प्लग कर रही थी। सोचा आज डिनर में बनाऊंगी। इसे आइडेंटिफाई करना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ये जो ट्री है फुल ग्रीन लीव्स है इसमें, और वो भी ग्रीन कलर का है, तो सामने होते हुए भी नज़र नहीं आता है। अब मैं नीचे आ गई अपना ब्रेकफास्ट करने के लिए। मेरा ब्रेकफास्ट हो गया और यहाँ पे राजा बैठा हुआ है। यहाँ पे इसे लग रही है गर्मी, मतलब ये बाहर सोता नहीं है, इसे बेडरूम में ही सोना है। बट मैं ब्रेकफास्ट कर रही थी तो ये यहाँ पे लेटा हुआ था, तो ये ऐसे दिखाता है, बहुत नाटकबाज है, ऐसा करता है जैसे इसे बहुत नींद आ रही है। तो वही मैं इसके साथ खेल रही थी। ये सोता नहीं है, अगर हम सोचेंगे कि सो जाएगा, ये नहीं सोएगा। तो अभी मैं जाके पहले एसी ऑन करके आती हूँ, फिर आप देखो। जैसे ही मैंने यहाँ पे एसी ऑन किया और अपने प्लेट वगैरह रख के आई, ये देखिए ये आके सो गया। और सोता भी तो है, ऐसा सोता है कि यहाँ से लेके वहाँ तक पूरा जगह कवर कर लेता है। मेरे लिए अब जगह नहीं बची है उस साइड बैठने के लिए ना। मैं आगे आके बैठती हूँ या कुछ भी करना होता है तो आगे इस साइड बैठती हूँ, ये पूरा जगह कवर कर लेता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो please do like, share and subscribe. Thank you so much for watching.